नमस्कार, आज हम लोग बनाएंगे विंटर सीजन स्पेशल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, इजी और healthy tomato soup. तो चलिए दोस्तों, हम इस टेस्टी और इजी soup का रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम टमाटर लेंगे और उसे इस तरह से सामने से कट करेंगे। जैसे मैं कर रही हूँ, आप भी सेम तरीके से करें। इस तरह से tomato को हमें 4 पार्ट्स में कट करना है और 4 पार्ट्स को भी बीच से कट करके हाफ कर लेना है। सेम प्रोसेस से हमें 6 से 7 मीडियम साइज टमाटर को कट कर लेना है। अब हम सारे कट किए हुए tomato को एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब मैंने यहाँ पर 2 गाजर को पील करके रखा है। इसे हम रफली इस तरह से कट कर लेंगे। गाजर को रफली चॉप करने के बाद हम इसे भी अलग बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है 1 इंच अदरक, इसे हम रफली स्लाइस कर लेंगे। ये रफली स्लाइस हो चुका है। अब चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। एक कुकर में हम थोड़ा सा घी डालेंगे। आप चाहे तो आप कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। घी गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे कट किए हुए टमाटर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, स्लाइस्ड अदरक, 4 से 5 छिली हुई लहसुन की कलियां, 10 से 15 ब्लैक पेपर, रफली चॉप्ड गाजर। और अब हम डालेंगे soup का सीक्रेट इंग्रेडिएंट जो है क्रश्ड बड़ी इलायची। नमक हम डालेंगे स्वाद अनुसार। सारे इंग्रेडिएंट्स को डालकर हम इसे हाई फ्लेम पर 4 से 5 मिनट के लिए cook करेंगे।
4 से 5 मिनट अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ख्याल रखिएगा, हमें बस टमाटर को ढकने तक पानी डालना है। ज़्यादा पानी डालेंगे तो soup का टेक्सचर ख़राब हो जाएगा। हमें बस सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से डिप रखना है पानी में। अब हम इसका कवर लगाकर इसमें सीटी आने देंगे। टमाटर हमारा अच्छे से cook हो जाना चाहिए। सीटी आ चुकी है। अब हम इसका कवर हटाएंगे और ये देखिए दोस्तों, सारे इंग्रेडिएंट्स कितने अच्छे से cook हुए हैं। अब हम एक कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे और गरम होने देंगे। तेल हल्का गरम होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बटर। इस तरह से बटर डालने से बटर जलता नहीं है। बटर को हमें अच्छे से मेल्ट होने देना है। अब हम इसमें डालेंगे 2 मीडियम साइज चॉप्ड प्याज। अब हम प्याज डालकर मीडियम फ्लेम पर 4 से 5 मिनट के लिए सौटे करेंगे। प्याज परफेक्टली सौटे हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कुकर में रेडी किया हुआ मिक्सचर, जिसे हमने इससे पहले वाले स्टेप में रेडी किया था। और अब हम इसमें डालेंगे धनिया पत्ता के स्टेम्स। इसे मैंने अच्छे से धोकर कट कर लिया है। सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिलाकर 5 से 7 मिनट के लिए कवर करके अच्छे से cook होने देंगे, ताकि सारा फ्लेवर अच्छे से soup में आ जाए। ये देखिए दोस्तों, ये एकदम परफेक्टली cook हो चुका है। अब हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे और एक बोल के ऊपर छन्नी रखकर इस मिक्सचर को अच्छे से छान लेंगे। जैसे मैं कर रही हूँ, आप भी सेम तरीके से करें। अब छन्नी के ऊपर बचे हुए इंग्रेडिएंट्स के ऊपर हम इस तरह से थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे और उस ठंडे पानी को भी एक अलग बोल में कलेक्ट करना है। छन्नी में बचे हुए सारे इंग्रेडिएंट्स भी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हम इन इंग्रेडिएंट्स को ब्लेंडिंग जार में डालेंगे। बचे हुए इंग्रेडिएंट्स को डालकर हम इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। इधर हम एक कढ़ाई में बचे हुए पानी, जिसे हमने बोल में कलेक्ट किया था, दोनों बोल के पानी को डाल देंगे।
और ये देखिए पेस्ट भी परफेक्टली रेडी हो चुका है। ये देखिए एकदम स्मूथ पेस्ट रेडी हुआ है। अब जब कढ़ाई के पानी में अच्छे से बॉईल आ जाए तब हम इसमें डालेंगे प्रिपेयर्ड पेस्ट और सबको अच्छे से मिलाते हुए मीडियम हाई फ्लेम पर cook करेंगे। ब्लेंडिंग जार में बहुत सारे पेस्ट लगे रह जाते हैं तो मैंने उसमें पानी डालकर भी इसमें डाल दिया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर दोबारा cook करेंगे और अब हम इसे दोबारा छान लेंगे। दोस्तों, विंटर्स में soup पीना सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है, तो आप इसे घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेडी होता है और साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें और अपना व्यू कमेंट करना ना भूलें। अगर आपको ये डिश बनाते वक्त कोई भी प्रॉब्लम आए तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें, जिससे कि आपसे मेरी कोई भी इजी और टेस्टी डिशेस की recipes मिस नहीं होगी। ये देखिए, ये परफेक्टली छना चुका है। आपको भी इसी तरीके से करना है। अब हम कढ़ाई में इस छने हुए मिक्सचर को डालेंगे और मीडियम हाई फ्लेम पर हम इसे अच्छे से मिलाते हुए cook करेंगे। हमें इसे कवर करके मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट के लिए अच्छे से cook होने देना है। ये देखिए दोस्तों, कितने अच्छे से बॉईल आ रहा है। अब हम इसमें डालेंगे 2 बड़ा चम्मच चीनी। आप स्वाद अनुसार चीनी कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमें इसे अच्छे से मिला लेना है और मीडियम हाई फ्लेम पर दोबारा cook होने देना है।
अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा क्रीम। अगर आपके पास क्रीम अवेलेबल ना हो तो आप मलाई को ब्लेंड करके भी डाल सकते हैं और अगर आप चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इस तरह से क्रीम या फिर मलाई डालने से soup में बहुत ही अच्छा क्रीमी टेक्सचर आता है। और ये देखिए दोस्तों, ये हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी, बहुत ही आसान तरीके से winter season special tomato soup बनकर रेडी हो चुका है सर्व होने के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए लाइक बटन पर क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.